देखिए, निश्चित रूप से, और आज जो प्रधानमंत्री जी का बैठक हुआ है, पूरे देश ने देखा है, हम लोगों ने भी देखा है, एक स्ट्रैटेजी जो हमारी है, एक रणनीति है। उन्होंने ये भी बताया कि भारत में जो वैक्सीन है वो सबसे कॉस्ट इफेक्टिव ऑप्शन है, सबसे सेफ ऑप्शन है। तो बहुत सारे लोग जो राजनीति कर रहे थे, जनता को भ्रमित कर रहे थे, उनको अब सावधान हो जाना चाहिए। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि हमारी प्रायोरिटी में एक रणनीति के तहत पहला जो एक करोड़ होगा वो हेल्थ वर्कर्स के लिए होगा, उसके बाद का जो दो करोड़ होगा वो सफाई कर्मचारियों के लिए भी होगा। देखिए, उन्होंने स्पेशली इस पे एम्फेसाइज करके बोला है कि जो हमारे सफाई कर्मचारी हैं वो भी फ्रंटलाइन वर्कर हैं और उनके हितों की चिंता, उनकी स्वास्थ्य की चिंता, उनके सुरक्षा की चिंता भी हमारे लिए सर्वोपरि है। पहला एक करोड़ हेल्थ वर्कर, बाद के दो करोड़ सफाई कर्मचारी और फ्रंटलाइन वर्कर्स। और इसमें एक और बात मैं आपके ध्यान में लाना चाहता हूं कि ये जो तीन करोड़ वैक्सीनेशन होगा हेल्थ वर्कर्स का और फ्रंटलाइन वर्कर्स का, ये यूनियन इसकी जिम्मा लेगी और एक प्रकार से आप कहिए तो कॉस्ट इफेक्टिव और मुफ्त वैक्सीनेशन हो।